नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज हम कुछ नया सीखने वाले हैं Tally Prime में। क्या सीखने वाले हैं चलिए डिस्कस कर लेते हैं। आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि कैसे आपको sale order and purchase order place करना है, कैसे आपको बनाना है, वो हम सीखने वाले हैं Tally Prime में। तो चलिए शॉर्ट में हम समझ लेते हैं कि परचेज ऑर्डर हम किसे कहते हैं। देखिए, परचेज ऑर्डर वो होता है, आप किसी पार्टी से परचेज करते हैं तो परचेज करने से पहले आप उनको एक ऑर्डर प्लेस करते हैं, उनको हम परचेज ऑर्डर कहते हैं। इसी तरीके से सेल ऑर्डर होता है, अगर आप किसी पार्टी को सेल कर रहे हैं तो सेल करने से पहले एक ऑर्डर फॉर्म आप उनको ऑफर करते हैं, उनको हम सेल ऑर्डर कहते हैं। तो ब्रीफ में मैंने आपको बता दिया परचेज ऑर्डर किसे कहते हैं एंड सेल ऑर्डर किसे कहते हैं। तो चलिए प्रैक्टिकली देखते हैं कि कैसे आपको purchase order and sale order बनाना है Tally में। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोग से, आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए। आप मेरे चैनल को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हैं, अपने अराउंड पीपल में शेयर कर सकते हैं एंड उन लोगों को शेयर कर सकते हैं जो लोग Tally का एंड अकाउंट्स का वर्क सीखने में इंटरेस्टेड हैं, उन सारे लोगों को आप मेरे चैनल को शेयर कर सकते हैं। एंड वीडियो के राइट हैंड साइड पे छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आपको शो हो रहा होगा, उसको प्रेस करके, उसको हिट करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मुझे सपोर्ट कीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी। Tally से रिलेटेड एंड अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कीजिए, डेफिनेटली मैं उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई आपको दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे हमें purchase order and sale order बनाना है Tally में।
Tally Prime ओपन कर लीजिए एंड उसके बाद अल्टर पे आपको क्लिक करना है एंड then उसके बाद वाउचर टाइप पे, इस पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको लिस्ट ऑफ वाउचर्स शो होंगे। इसमें सारे टाइप्स के वाउचर आपको शो होंगे। परचेज ऑर्डर, तो इस पे एंटर प्रेस करके देखिए, अगर आप मटेरियल परचेज करते हैं एंड अपने सप्लायर को आप परचेज ऑर्डर देते हैं तो उस केस में क्या होता है, आपको परचेज ऑर्डर वाउचर की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसलिए आपको इस वाउचर को एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट दिस वाउचर यस कर लीजिए। एंड यहाँ पे देखिए मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग, तो ऑटोमेटिक या फिर मैनुअल अपने अकॉर्डिंग सेट कर लीजिए। मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक कर रही हूँ। यूज़ एडवांस कॉन्फ़िगरेशन यस करके यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना है आपको। स्टार्टिंग नंबर वन रख लीजिए and weed of numerical part zero one रखना है तो टू कर लीजिए, जीरो जीरो वन से स्टार्ट करना है तो थ्री कर लीजिए। मुझे यहाँ पे जीरो वन करना है इसलिए मैं टू डिजिट रख रही हूँ। एंड प्रीफिल विद जीरो तो यस करना है क्योंकि इसमें ज़ीरो आ रहा है। नेक्स्ट देखिए रीस्टार्ट नंबरिंग, तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेबल फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2020 करना है। स्टार्टिंग नंबर वन रखना है, पर्टिकुलर में ईयर्स रख लीजिए। प्रीफिक्स डिटेल, तो इसमें एप्लीकेबल फ्रॉम सेम डेट आएगा फर्स्ट अप्रैल 2020। पर्टिकुलर में देखिए आप अपने वाउचर का जो फॉर्मेट है वो सेट कर सकते हैं। परचेज ऑर्डर है इसलिए P O slash two thousand twenty twenty one रख सकते हैं, स्लैश दे दीजिए एंड में। एंड इसमें देखिए सफिक्स डिटेल, तो एप्लीकेबल फ्रॉम सेम डेट रहेगा फर्स्ट अप्रैल 2020। एंड पर्टिकुलर में आपको कुछ नहीं करना है। एंड देखिए इसके बाद अलाउ नरेशन इन वाउचर, अगर आपको नरेशन रखना है तो यस कर लीजिए। प्रिंटिंग में देखिए प्रिंट वाउचर आफ्टर सेविंग, अगर आपको परचेज ऑर्डर को प्रिंट करना है आफ्टर मेकिंग तो आप इसको सेव कर सकते हैं। एंड सेट अल्टर डिक्लेरेशन, देखिए यस प्रेस करेंगे तो आपको ऑलरेडी एक डिक्लेरेशन Tally Prime में मिलता है जिसमें कि ये डिक्लेयर होता है we declare that the invoice show the actual price of the good describes and that all particulars are true and correct. अगर आपको ये डिक्लेरेशन रखना है अपने परचेज ऑर्डर में तो ये रख सकते हैं, और कुछ रखना है तो आप टाइप कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है सेल्स ऑर्डर, तो देखिए इस पर एंटर प्रेस करेंगे। अगर आप सेल्स ऑर्डर इशू करते हैं तो इसके लिए आपको सेल्स ऑर्डर के वाउचर की रिक्वायरमेंट है, तो इस वाउचर को भी आपको एक्टिवेट करना होगा। एक्टिवेट दिस वाउचर टाइप, तो इस ऑप्शन को आप यस कर लीजिए। उसके बाद देखिए मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग, दो ऑप्शंस मिलते हैं आपको, ऑटोमेटिक एंड मैनुअल। ऑटोमेटिक करना है या फिर मैनुअल करना है, अपने अकॉर्डिंग आप कर लीजिए। मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक कर रही हूँ। ऑटोमेटिक करने के लिए यूज़ एडवांस कॉन्फ़िगरेशन हमें करनी होती है, यस प्रेस करना है। एंड स्टार्टिंग नंबर जो है वन रखना है। वीड ऑफ न्यूमेरिकल पार्ट, तो अगर आपको जीरो वन रखना है तो टू टाइप कर दीजिए। जीरो जीरो वन करना है तो आपको यहाँ पे थ्री डिजिट करना होगा। And prefill with zero yes and restarting numbering applicable from, तो कब से एप्लीकेबल करना है, फर्स्ट अप्रैल 2020 से। एंड रीस्टार्टिंग नंबरिंग जो है वन कर लीजिए। एंड उसके बाद पर्टिकुलर में ईयर्स सेलेक्ट कर लीजिए। प्रीफिक्स डिटेल में एप्लीकेबल सेम डेट होगा। एंड पर्टिकुलर में जो आपका वाउचर का फॉर्मेट है वो करना है। सेल्स ऑर्डर है इसलिए मैं एस डॉट ओ एंड इसमें ईयर मेंशन कर देती हूँ स्लैश के बाद 2021। सफिक्स डिटेल जो है एप्लीकेबल फ्रॉम सेम डेट होगा। उसके बाद एंटर प्रेस करके आप यहाँ पे अलाउ नरेशन इन वाउचर इस ऑप्शन को यस कर दीजिए, हमें नरेशन चाहिए, नहीं चाहिए तो आप नो कर दीजिए। प्रिंटिंग में देखिए print voucher after saving yes कर दीजिए। एंड डिक्लेरेशन में देखिए यहाँ पे डिक्लेरेशन आपको ऑलरेडी एक मिलता है, अगर आपको कुछ और डिक्लेरेशन रखना है तो आप टाइप कर सकते हैं।
अब देखिए हमने वाउचर एक्टिवेट कर लिया है। अब चलिए परचेज ऑर्डर बनाते हैं। गेटवे ऑफ Tally से वाउचर पे आप क्लिक कीजिए एंड देखिए यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे अदर वाउचर्स का ऑप्शन शो हो रहा है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए सारे वाउचर्स आपको यहाँ पे शो हो रहे हैं। Accounting voucher, inventory voucher and नीचे आपको सबसे नीचे शो हो रहा है ऑर्डर वाउचर। तो purchase order and sale order, तो हम परचेज ऑर्डर बना रहे हैं इसलिए परचेज ऑर्डर सेलेक्ट करेंगे। एंड उसके बाद देखिए आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए। डेट सेलेक्ट करने के बाद पार्टी का नेम जो है वो सेलेक्ट करना है, जिस पार्टी को आप परचेज ऑर्डर देना चाहते हैं। एल्ट सी प्रेस करके देखिए आप लेजर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैंने आपको बताया है कि कैसे आपको लेजर क्रिएट करना है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं how to create ledger in Tally Prime by Suman Education Hub.
एंटर प्रेस करते ही देखिए आपको ऑर्डर डिटेल शो होगा। तो यहाँ पे टर्म ऑफ पेमेंट, तो आपका जो टर्म ऑफ पेमेंट कितने डेज का है वो आप फिल आउट कर लीजिए। सारी डिटेल आप यहाँ पे फिल आउट कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। अब देखिए एंटर प्रेस करके एंटर जैसे ही हम प्रेस करेंगे पार्टी डिटेल आपको शो होगी। यहाँ पे देखिए उस पार्टी का डिटेल शो हो रहा है जिस पार्टी को हम ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं। एंड यहाँ पे देखिए कंजाइनी, कंजाइनी में हमारे पार्टी का डिटेल शो होगा, सारी डिटेल आपको शो होगी। एंटर प्रेस करने के बाद ऑर्डर नंबर आपको यहाँ पे शो होगा। तो ऑर्डर वाउचर हमने ऑटोमेटिक रखा है। एंड परचेज लेजर में आपकी पार्टी लोकल है तो लोकल सेलेक्ट कीजिए, आईजीएसटी है तो आईजीएसटी सेलेक्ट करेंगे। नेम ऑफ आइटम, देखिए यहाँ पे एल टी सी प्रेस करके आप नेम ऑफ आइटम क्रिएट भी कर सकते हैं, हमने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए आपको ड्यू ऑन शो हो रहा है, तो यहाँ पे आपको डेट फिल आउट करनी है। सपोज कीजिए आपने नवंबर में ऑर्डर दिया और आप चाहते हैं कि सेकेंड दिसंबर में उस प्रोडक्ट की, उस आइटम की डिलीवरी आपको मिल जाए, तो वो डेट आपको फिल आउट करनी है जिस डेट में आप डिलीवरी चाहते हैं ड्यू ऑन में। तो यहाँ पे हम first of December fill out कर लेंगे। एंड देखिए क्वांटिटी में जितने भी क्वांटिटी का आप ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं उतनी quantity and rate fill out कर लीजिए। इसी टाइप से सेम वे से आपको जितने भी प्रोडक्ट का करना है आप कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट हम चूज़ कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट चूज़ करेंगे। चूज़ करने के बाद देखिए एंटर प्रेस करेंगे एंड ड्यू ऑन में आप यहाँ पे डिज़ायर डेट रख सकते हैं, जिस डेट में आपको डिलीवरी चाहिए वो डेट आप यहाँ पे रख सकते हैं। सपोज कीजिए आपको जो सेकेंड प्रोडक्ट है, जो सेकेंड प्रोडक्ट आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं वो आपको डिफरेंट डेट में चाहिए तो डिफरेंट डेट भी आप कर सकते हैं सेलेक्ट। इसके बाद देखिए एक और प्रोडक्ट का मैं ऑर्डर प्लेस कर देती हूँ। वन बाय वन हमें इसी टाइप से सारे प्रोडक्ट को एड ऑन करते जाना है, जितने भी प्रोडक्ट का आप ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे जब भी आप आइटम सेलेक्ट करेंगे आपको ड्यू ऑन शो होगा और ड्यू ऑन जब भी आपको डिलीवरी चाहिए वो डेट आप यहाँ पे फिल आउट कर दीजिए। डिफरेंट डिफरेंट डेट भी आप कर सकते हैं एंड सेम डेट भी आप कर सकते हैं। एंड उसके बाद देखिए हम इस पर टैक्स अप्लाई करेंगे। जैसे कि हमारी ये पार्टी जो थी वो लोकल थी, इसलिए हम इस पर इनपुट सी जी एस टी अप्लाई करेंगे। एल टी सी प्रेस करके देखिए आप इसका लेजर भी क्रिएट कर सकते हैं। अंडर आपको ड्यूटी एंड टैक्सेस में रखना है। एंड टाइप ऑफ टैक्स देखिए जीएसटी रखेंगे and tax type C G S T create कर रहे हैं, इसलिए सेंट्रल टैक्स चूज करेंगे। तो इस टाइप से आप लेजर भी क्रिएट कर सकते हैं। देखिए इस पर टैक्स जो है वो पिक कर रहा है। सेकेंड इस पर हमने सी जी एस टी अप्लाई कर दिया, अब हमें इस पर एस जी एस टी अप्लाई करना है, input S G S T. Same way से हम इसका भी लेजर क्रिएट करेंगे ड्यूटी एंड टैक्सेस के अंडर में G S T and S G S T है, इसलिए स्टेट टैक्स चूज करते हुए हमने दोनों टाइप के लेजर को क्रिएट कर लेना है। एंड उसके बाद देखिए इस पर जो टैक्स अप्लाई हुआ है वो हो गया। अगर आपको टैक्स एनालिसिस करना है तो विंडो पे रहते हुए यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड पे आपको मोर डिटेल का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर क्लिक करेंगे आप। एंड सबसे नीचे देखिए जीएसटी, जीएसटी टैक्स एनालिसिस, इस ऑप्शन पे आपको एंटर प्रेस करना है एंड then देखिए यहाँ पे आपको F5 का ऑप्शन शो हो रहा है, एरो का जो कॉर्नर में एरो शो हो रहा है उस पर क्लिक कीजिए एंड डिटेल पे क्लिक करेंगे तो देखिए डिटेल में आप टैक्स एनालिसिस कर सकते हैं। देखिए आपको यहाँ पे प्रोडक्ट वाइज शो हो रहा है, जो हमने प्रोडक्ट चूज किए थे वो तीनों प्रोडक्ट हमें शो हो रहे हैं। उसके साथ आप देख सकते हैं जो फर्स्ट वाली आइटम है उस पर C G S T, S G S T nine percent, second वाली आइटम है उस पर देखिए nine percent C G S T and S G S T and third वाली जो आइटम है उस पर nine nine percent C G S T, S G S T and नीचे आपको टोटल टैक्स अमाउंट शो होगा एंड ऊपर आप टैक्सेबल वैल्यू देख सकते हैं। तो इस टाइप से आप टैक्स एनालिसिस कर सकते हैं कि आपका जो टैक्स है वो सही पिक कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। एंड परसेंटेज भी आप देख सकते हैं, हमने सारे जो प्रोडक्ट हैं एटीन परसेंट के किए हैं, इसलिए यहाँ पे नाइन नाइन परसेंट आपको शो हो रहे हैं। तो इस टाइप से हमने परचेज ऑर्डर प्लेस करना है अपनी पार्टी को। एंड आप इसका देखिए प्रिंट आउट भी देख सकते हैं। प्रिंट आउट प्रेस करने के लिए आपको क्या करना है, एंटर प्रेस कर लेना है। एंटर जैसे आप प्रेस करके इस वाउचर को एक्सेप्ट करेंगे, एक्सेप्ट करने के बाद देखिए आपको थ्री ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहे हैं, configure, preview and print. Preview पे आप क्लिक करके प्रीव्यू देख सकते हैं एंड प्रिंट पे क्लिक करके आप डायरेक्ट प्रिंट भी ले सकते हैं। तो प्रीव्यू हम देखते हैं, प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, जूम करके मैं आपको शो करती हूँ। देखिए जूम हमने कर दिया एंड जो हमने परचेज ऑर्डर किया था आपको टाइटल शो हो रहा है परचेज ऑर्डर का। एंड देखिए परचेज ऑर्डर नंबर आप देख सकते हैं, ये फर्स्ट ऑर्डर हमने बनाया है इसलिए आपको फर्स्ट शो हो रहा है। देखिए आपको यहाँ पे शो होगा, डिस्क्रिप्शन शो हो रहा है। उसके बाद देखिए कॉलम शो हो रही है ड्यू ऑन की, तो यहाँ पे डेट्स आपको शो हो रहे हैं जिस डेट में ये ड्यू हो रहा है। तो ये देखिए क्वांटिटी ऑर्डर ये सारा ड्यू आपको शो हो रहा है। फर्स्ट ऑफ दिसंबर को हमने जो ऑर्डर प्लेस किया है उसकी डिलीवरी हमें चाहिए, तो ये सारी डिटेल आप प्रिंट प्रीव्यू में जाके देख सकते हैं। एंड यहाँ पे देखिए प्रिंट पे आप क्लिक करेंगे तो आप इस वाउचर को प्रिंट कर सकते हैं डायरेक्टली यहाँ से। सो इन दिस वे आपको परचेज ऑर्डर बनाना है, किसी भी पार्टी का आप बना सकते हैं, प्रोडक्ट अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। अब देखिए हमने परचेज ऑर्डर बना लिया, इसी टाइप से हमें सेल ऑर्डर बनाना होता है। देखिए आप जिनको सेल करते हैं उस पार्टी को अगर आपको सेल ऑफर देना है तो उसके लिए हमें सेल ऑर्डर बनाना होता है। अदर वाउचर पे क्लिक कीजिए एंड देखिए सबसे एंड में आपको सेल ऑर्डर शो हो रहा है, उस पर क्लिक करेंगे हम। देखिए सेल ऑर्डर में जो ऑर्डर नंबर है वो ऑटो पिक कर रहा है। अभी हमने देखा था कि कैसे हमें वाउचर एक्टिवेट करना है एंड कैसे उसकी नंबरिंग जो है वो ऑटोमेटिक करनी है। इस टाइप से आप भी कर सकते हैं। अब देखिए उसके बाद आपको पार्टी अकाउंट नेम शो हो रहा है, तो जिस पार्टी को आप सेल ऑर्डर ऑफर कर रहे हैं उस पार्टी का आपको नेम सेलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पे ऑर्डर डिटेल आपको फिल आउट कर देनी है, अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सारी डिटेल को फिल आउट कर लीजिएगा। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे उस पार्टी का डिटेल आपको शो होगा जिस पार्टी को आप सेल ऑर्डर इशू कर रहे हैं। उसके बाद आपकी डिटेल शो होगी। ऑर्डर नंबर में देखिए ऑटोमेटिकली ऑर्डर नंबर शो हो रहा है। सेल्स लेजर में आपको सेलेक्ट कर लेना है कि आपकी पार्टी आईजीएसटी है या फिर लोकल है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए हमें नेम ऑफ आइटम, तो नेम ऑफ आइटम आपको सेलेक्ट करना है। जो भी आप आइटम प्रोडक्ट का सेल ऑर्डर देना चाहते हैं उस प्रोडक्ट को आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए। एंटर प्रेस करने के बाद देखिए जैसे परचेज ऑर्डर में हमें ड्यू डेट शो हो रहा था उसी टाइप से हमें यहाँ पे सेल ऑर्डर में ड्यू डेट शो होगा।
तो यहाँ पे ड्यू डेट आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं कि किस डेट में आप प्रोडक्ट जो है डिलीवर कर सकते हैं या फिर डिलीवर देना चाहते हैं, वो आप यहाँ पे ऑफर करेंगे डेट को। एंड यहाँ पे क्वांटिटी सेट कर लीजिए, रेट आप यहाँ पे डाल देंगे। इसी टाइप से हमें नेक्स्ट प्रोडक्ट जो है वो चूज़ कर लेना है। नेक्स्ट प्रोडक्ट हम चूज़ कर लेंगे। नेक्स्ट प्रोडक्ट चूज़ करने के बाद अगेन आपको एंटर प्रेस करते ही देखिए ड्यू डेट शो हो रहा है। तो ड्यू डेट में आप डिफरेंट डिफरेंट डेट भी दे सकते हैं कि किस डेट में आप डिलीवर कर सकते हैं इस प्रोडक्ट को, किस डेट में आप कंफर्टेबल हैं, तो वो आप यहाँ पे डेट चूज़ कर लीजिए। इसी टाइप से वन बाय वन आपको प्रोडक्ट चूज़ करते जाना है एंड जो ड्यू डेट है वो सेट करते जाना है। तो देखिए थर्ड प्रोडक्ट हम यहाँ पे चूज़ कर रहे हैं। ड्यू डेट आपको यहाँ पे सेट करते जाना है। आप अपने अकॉर्डिंग भी सेट कर सकते हैं कि कब आप डिलीवर करना चाहते हैं, या फिर आप पार्टी के अकॉर्डिंग भी सेट कर सकते हैं, पार्टी कब डिलीवर लेना चाहते हैं इस प्रोडक्ट को। तो इसके बाद देखिए rate and quantity fill out कर लेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे टैक्स अप्लाई करना है। अगर आपकी लोकल पार्टी है तो आप उस पर output C G S T and output S G S T apply कीजिएगा। अगर आपकी इंटर स्टेट पार्टी है तो आप उस पर output I G S T apply करेंगे। एंड टैक्स अप्लाई करने के बाद टैक्स एनालिसिस भी कर सकते हैं आप। उसके लिए आपको राइट हैंड साइड पे मोर डिटेल पे क्लिक करना है। सबसे नीचे देखिए GST, GST टैक्स एनालिसिस, इस ऑप्शन पे आपको एंटर प्रेस करना है। एंड then देखिए यहाँ पे आपको एफ फाइव का ऑप्शन शो हो रहा है, एरो का जो कॉर्नर में एरो शो हो रहा है इस पर क्लिक कीजिए एंड डिटेल पे क्लिक करेंगे तो देखिए डिटेल में आप टैक्स एनालिसिस कर सकते हैं। देखिए आपको यहाँ पे प्रोडक्ट वाइज शो हो रहा है, जो हमने प्रोडक्ट चूज किए थे वो तीनों प्रोडक्ट हमें शो हो रहे हैं। उसके साथ आप देख सकते हैं जो फर्स्ट वाली आइटम है उस पर C G S T S G S T nine percent, second वाली आइटम है उस पर देखिए nine percent C G S T and S G S T, and third वाली जो आइटम है उस पर nine nine percent C G S T S G S T and नीचे आपको टोटल टैक्स अमाउंट शो होगा एंड ऊपर आप टैक्सेबल वैल्यू देख सकते हैं। तो इस टाइप से आप टैक्स एनालिसिस कर सकते हैं। इस टाइप से आप easily sale order and purchase order को बना सकते हैं एंड रेज कर सकते हैं।
Tally से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े टॉपिक्स को कवर करने की मैंने अपनी वीडियोस में कोशिश की है एंड Tally Prime से भी रिलेटेड सारे वीडियोस को मैं कवर करने की कोशिश करूंगी। आप मेरे साथ बने रहिएगा। मैं सारे Tally Prime से रिलेटेड वीडियोस एंड ऑप्शंस आपको बताऊंगी कि कैसे आपको Tally Prime में वर्क करना है। Tally Prime जैसे कि नया सॉफ्टवेयर है तो सारे ऑप्शंस आपको पता होने चाहिए। कुछ लोगों की रिक्वेस्ट मेरे पास आई थी कि मैडम आप अपने चैनल पे प्लेलिस्ट बनाइए, तो मैं आप सभी लोगों को बताना चाहती हूँ कि मैंने अपने चैनल पे प्लेलिस्ट बना लिया है। आप जाके मेरे चैनल को सर्च कर सकते हैं। आप सर्च कीजिए मेरे चैनल को Suman Education hub, ये मेरे चैनल का नाम है। इस नाम को सर्च करने के बाद आपको आ, सबसे टॉप पे शो होगा channel, videos and playlist. Playlist पे आप क्लिक करेंगे तो आपको मेरी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी एंड प्लेलिस्ट को आप जाके वॉच आउट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं अपने Tally से रिलेटेड एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर देती हूँ।
आप चाहें तो उन सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं। मैं वीडियोस ईजी लैंग्वेज में बनाती हूँ सो दैट वो आपको ईजिली समझ में आएंगे एंड ईजिली आप उन वीडियोस को एंड टॉपिक्स को रिलेट कर सकते हैं। तो आप सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं। Tally Prime के साथ ही हमें इन फ्यूचर में काम करना है तो Tally Prime के सारे ऑप्शन आपको पता होने चाहिए। तो सारे ऑप्शंस को जानने के लिए आप मेरे साथ बने रहिएगा एंड मेरे वीडियोस को वॉच करते रहिए, कंटिन्यू वॉच करते रहिए। आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम करते हुए जाइएगा, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.